हाँ जी दोस्तों, तो एक और मंगल एक और dangal. वैसे आज मंगल तो नहीं है क्योंकि कल मंगल था एंड कल हम लोग पूरा दिन ट्रैवल कर रहे थे, जिस वजह से वीडियो डल नहीं पाया। खैर आज इस पूरे हफ्ते के टेलको अपडेट्स आपके लिए लेके आ गए हैं, सारे के सारे काफी इंटरेस्टिंग अपडेट्स हैं। एंड स्टार्ट करते हैं आज के पहले अपडेट से जो कि आती है jio की तरफ से। सो ट्राई ने एक रिपोर्ट निकाली जिसमें यह मेंशन है कि अकेले Kolkata में jio बहुत अच्छे से लीड कर रहा है। 1 करोड़ से ज्यादा सब्सक्राइबर्स वहां पे अकेले Kolkata शहर में jio के हो गए हैं। यह भी मेंशन था कि अकेले सिर्फ मार्च के महीने में jio ने सिर्फ Kolkata में 15,000 से ज्यादा सब्सक्राइबर्स ऐड करे। वहीं पे airtel के जो नंबर्स आए वो आए अप्रोक्सीमेटली 8,500। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यहां पे ये है कि वी के जो सब्सक्राइबर्स थे ना वो यहां पे 35,000 लॉस हुए। तो टेक्निकली अगर देखो तो jio एंड airtel के गेन सब्सक्राइबर्स को अगर आप ऐड करोगे तो यहां पे वी के सब्सक्राइबर्स तो भी बहुत ज्यादा हैं जो वी को छोड़ के चले गए। तो jio के लिए अच्छी बात है, airtel के लिए ठीक ठाक है, लेकिन वी के लिए काफी भाई दर्दनाक वाली बात होती जा रही है। पता नहीं वी का भविष्य आगे कहां जाके रुकेगा। अगली अपडेट है हमारे प्यारे BSNL को लेके एंड BSNL की तरफ से ये अपडेट है कि अगले 14 दिन के अंदर BSNL का 4G live होने वाला है, एटलीस्ट चंडीगढ़ एंड देहरादून में। तो यहाँ पे 200 से ज्यादा BSNL की 4G sites already install हो चुकी हैं। एंड अश्विनी वैष्णव हमारे IT minister का ऐसा कहना है कि बहुत जल्दी सिर्फ 2 से 3 महीने की टेस्टिंग के बाद ये जो साइट्स एडिशन है ये डेली 200 साइट्स ऐड होनी स्टार्ट हो जाएंगी। एंड करंटली जो साइट एडिशन का टाइम फ्रेम है ना वो अप्रोक्सीमेटली सिर्फ ऐसा आ रहा है हर एक मिनट में एक नई साइट इंस्टॉल हो जा रही है। तो देहरादून एंड चंडीगढ़ वालों को सबसे पहले BSNL 4G का एक्चुअल इंडिया इन हाउस वाला जो नया स्टैक डेवलप हुआ है उसका फायदा देखने को मिलेगा, एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। तो अगर कोई देहरादून चंडीगढ़ से हो तो नीचे कमेंट करके बता देना। वैसे BSNL ने TCS को 19,000 करोड़ रुपए का ये ऑर्डर प्लेस करा है, जिसमें TCS with the help of Tejas Networks यहां पे सारा का सारा BSNL के जो साइट इंस्टॉलेशन है 1 लाख साइट्स को इंस्टॉल करेंगे। ऑल्सो हमारे IT minister ने यह भी मेंशन किया कि इंडिया अब technology एक्सपोर्टर अच्छे स्केल पे बनता चला जा रहा है, क्योंकि यूएस अब ज्यादा इंटरेस्टेड है इंडियन मेड टेक्नोलॉजीज के अंदर एंड यूएस में अब India made products telecom related technologies वहां पे यूज होनी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो भाई वैसे कुछ होना हो, मैंने तो TCS के शेयर्स लेके थोड़े से रख लिए हैं, क्योंकि अगर BSNL इतना बड़ा ऑर्डर दे रहा है TCS को एंड ये आगे चल के बहुत बड़े ह्यूज प्रॉफिट्स बनाएंगे तो फाइनली इनका शेयर प्राइस भी थोड़ा सा ऊपर जा सकता है। मैं तो कहता हूं आप भी अपनी रिसर्च करके यहाँ पे थोड़े थोड़े कंपनीज के जो जो आपको पसंद हो, जिनकी वर्किंग आपको पता हो, उनके अंदर थोड़ा थोड़ा इन्वेस्ट कर सकते हो। अब इसके लिए चाहिए होगा एक अच्छा सा पोर्टल जहां पे आप लो ब्रोकरेज कॉस्ट में इजीली ट्रांजैक्ट कर पाओ। तो thanks to MStock आज के हमारे इस वीडियो में कोलैबोरेट करने के लिए। सो MStock एक ट्रेडिंग ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म है जिनका एक साल अभी कंप्लीट हुआ है एंड जस्ट एक साल के अंदर इनके 2.2 लाख से ज्यादा पेड अकाउंट्स हैं एंड 10 करोड़ रुपए से ज्यादा के ट्रेड्स ऑलरेडी यहां पे प्लेस हो चुके हैं। बेसिकली आप ऑनलाइन ट्रेड एंड इन्वेस्ट कर सकते हो with absolutely zero brokerage. Yes, बाकी ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म्स पे आपको अराउंड 20 रुपीज पर ट्रेड या फिर परसेंटेज के हिसाब से आपको पेमेंट करना होता है एंड उसका मंथली ब्रोकरेज बिल बहुत ज्यादा आ जाता है, जो कि रेगुलर ट्रेडर्स या फिर इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ज्यादा हो जाता है। वो ब्रोकरेज यहाँ पे जीरो है। यहाँ पर ब्रोकरेज कैलकुलेटर भी है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि मैं अगर ओल्ड स्कूल ब्रोकर पे 20 रुपीज फ्लैट ब्रोकरेज दे रहा हूं एंड डेली 10 ट्रेड्स भी करें तो अप्रोक्सीमेटली 48,000 मुझे MStock पर सेविंग्स हो रहे हैं। चाहे delivery, intertrades, future, options, currencies, almost हर सेगमेंट में ZERO Brokerage है। इनका ZERO Brokerage प्लान सिर्फ 999 का आता है, वो भी लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ। सो डीमेट प्लान्स के अगर आप ऑप्शंस देखो तो यहाँ पे क्लियरली बोल्डली लिस्टेड है। सिर्फ 999 में लाइफ टाइम एक बार पे करो एंड जिंदगी भर ZERO Brokerage को एंजॉय करो across various products. And second plan है सिर्फ 149 का, जिसमें brokerage on deliveries, mutual fund and IPO free है, लेकिन FnO and currencies में 20 रुपीज पर ट्रेड देना होगा। मेरे हिसाब से 999 वाला ऑप्शन बेस्ट है क्योंकि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आता है एंड इसके साथ अगर 999 की एडिशनल AMC भी ले लेते हो तो जिंदगी भर कोई और कॉस्ट आपको नहीं बेयर करनी पड़ेगी, क्योंकि अदर ब्रोकर्स में आपको ईयरली अगेन एक फीस देनी पड़ती है। चेरी ऑन the cake, यहाँ पे मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी भी है with lowest interest rate starting from just 6.99%। यहाँ पर भी सारी कैलकुलेशंस एंड डिफरेंसेस मेंशन्ड है, आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पे। इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एंड जिस तरह से हर तरफ से हमको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दे रहे हैं, मुझे लगता है एक बार आपको MStock जरूर चेकआउट करना चाहिए। Now moving on to our next update, तो ये आती है ट्राई की तरफ से। तो ट्राई बेसिकली अब क्या कर रहा है, नए रूल्स लेके आ रहा है QOS यानी quality ऑफ सर्विसेज को चेक में रखने के लिए। सो कुछ आने वाले कुछ वीक्स के अंदर एक नया कंसल्टेशन पेपर निकालने वाला है try and open to public करेगा कि फीडबैक्स लेने के लिए, एंड then इसको ये लोग ड्राफ्टिंग स्टार्ट करेंगे। बेसिकली ट्राई चाहता है कि AI and नई नई टेक्नोलॉजीज को यूज करके ये जो QoS है उसको अच्छे तरीके से monitor कर पाए at the scale of districts and states. So basically circle wise ये लोग चेक कर पाएंगे कि कौन से सर्कल में अच्छी स्पीड्स आ रही हैं, अच्छे quality ऑफ सर्विस प्रोवाइड हो पा रहे हैं या फिर नहीं। सो फाइनली ट्राई भी अपनी तरफ से चाहता है कि यस कॉल ड्रॉप्स काफी कम हो एंड ये जो सीमलेस ट्रांजिशन ये लोग चाहते हैं 5G के अंदर स्पेशल फोकस किया जाएगा कि 5G के लिए हार्ड रूल्स, स्ट्रिक्ट रूल्स निकाले जाएं फॉर टेलीकॉम ऑपरेटर्स, जिससे पब्लिक का पैसा अगर वो ज्यादा पे कर रही है तो उसको और बेटर quality ऑफ सर्विस मिलनी चाहिए। अब ये देखने वाली चीज होगी इस केस के अंदर कि AI को कैसे यूज किया जाता है बैकएंड को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए। अगली अपडेट है Jio Cinema की तरफ से एंड Jio Cinema ने पार्टनर कर लिया है NBC Universal के साथ मल्टी ईयर डील में। सो बेसिकली Jio Cinema अपनी कैटलॉग फॉर एंटरटेनमेंट यहां पे बढ़ाता चला जा रहा है एंड इनके साथ पार्टनरशिप करके हॉलीवुड के बहुत सारे नए नए टाइटल्स अब हमको Jio Cinema की पेड सब्सक्रिप्शन 1000 रुपए पर साल वाली पे है ना, उस पर देखने को मिल जाएंगे। काफी सारे टाइटल्स यहां पे डिस्क्लोज हुए जैसे कि Downton Abbey, Suits, the Office, ये सारे एंड बहुत सारे अदर टाइटल्स भी Jio Cinema में बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाएंगे। इवन आने वाले टाइम में बहुत सारे ब्लॉकबस्टर फ्रेंचाइजीज भी देखने को मिल सकते हैं, Jurassic Park, Shrek, the Mummy, Pitch Perfect, Bourne, ये सारा कुछ कंटेंट जो है ना Jio Cinema पे मिल जाएगा। तो Jio Cinema चाह रहा है कि कैटलॉग बढ़ा दो जिससे 1000 रुपए देने में लोगों को अखरे नहीं, एंड इसके साथ ही कंपीट करना चाह रहे हैं बड़े बड़े प्लेयर्स के साथ। एंड इवेंचुअली भाई jio की स्ट्रैटेजी पता है, दूसरे को इतनी बुरी तरीके से डोमिनेट कर दो, इतने अफोर्डेबल बना दो अपने प्रोडक्ट्स को कि पब्लिक ऑटोमेटिकली इधर आ जाए एंड then दूसरा वाला थक जाए अपना माल बेचने की कोशिश करते करते बेच नहीं पाएगा। आपको क्या लगता है वैसे कितना टाइम लगेगा Jio Cinema को नेटफ्लिक्स या फिर हॉटस्टार से कंपीट करने के लिए? क्या ये इवेंचुअली जीत भी पाएगा या फिर नहीं? नीचे मुझे बताना जरूर। अगली अपडेट अगेन DOT की तरफ से है। लास्ट टाइम हमने आपको बताया था कि 2,20,000 से ज्यादा सिम कार्ड्स बिहार एंड झारखंड में ट्राई ने यहाँ पे बैन कर दिए थे क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड्स हो रहे थे। एआई के यूज करके इन लोगों को पता चला एंड अगेन इस वीक में 17,000 सिम कार्ड फिर से बैन कर दिए गए हैं। एआई मतलब हेल्प तो कर रहा है भाई, अब कितने इसमें से जेन्युइन थे कितने नहीं ये तो तब पता चलेगा अगर कोई जेन्युइन बंदा आगे कंप्लेन रेज करता है एंड सोशल मीडिया पे वो हाईलाइट होता है। लेकिन सराहनीय स्टेप यहाँ पे गवर्नमेंट का ये है कि फाइनली ये लोग फ्रॉडस्टर्स के पीछे हाथ धो के पड़ गए हैं एंड रेगुलरली उनके सिम्स अगर बंद कर देंगे तो वो भी थक के नया ही कुछ ढूंढना स्टार्ट करेंगे। एक्चुअली इन्होंने सबसे पहले इसको यहाँ पे ये चेकआउट किया कि एक आधार कार्ड पे कितने नंबर ऑफ सिम्स इशूड हैं, क्योंकि गवर्नमेंट की गाइडलाइन के हिसाब से एक नाम या फिर एक आधार कार्ड के ऊपर 9 सिम्स इशू हो सकते हैं एंड इन वाले केसेस के अंदर मोस्टली एक आईडी पे मल्टीपल 9 से भी ज्यादा सिम्स इशू ऑलरेडी हो चुके थे, जिनको बंद करके अब इन्होंने यहाँ पे कोलैप्स कर दिया। अगली अपडेट है कि जी Sunil Mittal भारती जी जो हैं airtel वाले, वो ये कह रहे हैं कि इंडिया वर्ल्ड की सबसे एडवांस कंट्री बनती चली जा रही है टेलीकॉम के अंदर। अगर देखें तो 5G expansion हमने बहुत ही शॉर्ट टाइम में बहुत अच्छे स्केल पे कर दी है एंड जस्ट 2024 के एंड तक पूरा पैन इंडिया जो है वो पूरा 5G coverage के अंदर आ जाएगा। वर्ल्ड में फास्टेस्ट 5G roll out हुआ है इंडिया के अंदर, ऐसा इनका कहना है। एंड इनका ऐसा भी कहना है कि 9 साल की इस गवर्नमेंट में इंडिया एक ऐसा मार्केट बन गया है जहां पर रिमोटेस्ट ऑफ the locations में लोगों के पास फोन्स हैं, उसके अंदर internet कनेक्टिविटी है, जिस वजह से इंडिया की जीडीपी ग्रोथ भी काफी ज्यादा अच्छे से ग्रो कर पाई है। ये ज्यादा internet कनेक्टिविटी पूरे देश में होने से बेसिकली बैंक्स पे जो ट्रांजैक्शंस है वो इजी हो गई हैं, लोग एक दूसरे को पेमेंट्स कर पाते हैं, तो ये सब से इकोनॉमी अच्छी फ्लरिश हो रही है। इंडिया 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनने को तैयार दिख रहा है, ऐसा बोल रहे हैं। कुछ साल पहले तक बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि कैसे होगा। सब जगह internet होने से जो कम्युनिकेशन इतना फास्ट हो गया सब जगहों में, तो यहाँ पे 5 ट्रिलियन इकोनॉमी का जो विजन है वो क्लियर दिख रहा है एंड 2027 तक ये एक सच्चाई हो सकती है। वैसे आपको क्या लगता है 2027 तक इंडिया 5 ट्रिलियन पहुंच जाएगा या फिर 2-4 साल और एक्स्ट्रा लग सकते हैं? बताना जरूर। अगली अपडेट अगेन गवर्नमेंट की एक PLI scheme को लेके है जो कि काफी इंटरेस्टिंग है। PLI hardware 2.0 की स्कीम निकाली है एंड ये आपके होश उड़ा देगी। बेसिकली गवर्नमेंट चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा मोबाइल फोन, IT hardware वाले जो प्रोडक्ट्स की कंपनीज हैं वो ज्यादा से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स इंडिया के अंदर डाले एंड इसके लिए उन्होंने इन कंपनीज के लिए इंसेंटिव्स डबल से भी ज्यादा कर दिए हैं। पहले जो बेनिफिट्स 2% हुआ करते थे, अब इस नई स्कीम के अंदर इन्होंने ये सीधा बेनिफिट्स 5% पे ले आए। इस पूरी स्कीम का बजट यहां पे 17,000 करोड़ रुपए रखा गया है जो कि एज इंसेंटिव्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा सारी कंपनीज में। एंड गवर्नमेंट चाहती है कि बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे कि डेल, HP, Apple, Samsung, ये लोग फुल पूरे बॉक्स्ड प्रोडक्ट्स बाहर से इंपोर्ट ना करें बल्कि यहां पे बनाएं एंड then public को रोजगार भी मिलेगा एंड कंपनीज को उसका बेनिफिट भी। चाहे लैपटॉप्स हो, फोन्स हो, टैबलेट्स हो, all in one PC, servers या फिर अल्ट्रा फॉर्म फैक्टर्स, छोटे छोटे प्रोडक्ट्स जो होते हैं सारे इलेक्ट्रॉनिक्स के, सब कुछ यहां पे बनने चाहिए। मुझे लगता है भाई प्रोएक्टिवली अगर इसी तरीके से गवर्नमेंट काम करती रही तो अगला चाइना हम ही हैं मैन्युफैक्चरिंग के केस में, क्योंकि एक तरफ कंपनीज चाइना छोड़ छोड़ के जाना चाह रही हैं एंड इंडिया में ऐसे इंसेंटिव स्कीम्स अगर निकालती रही गवर्नमेंट तो बहुत सारी कंपनीज अट्रैक्ट होंगी यहाँ पे, क्योंकि उनको मेजर प्रॉफिट्स भी मिलेंगे एंड यहाँ की पूरी फुल मार्केट का एक्सेस भी, क्योंकि India one of the biggest markets है in terms of electronics as well. Finally आज की जो लास्ट अपडेट है वो भी अगेन BSNL की तरफ से आती है एंड अपडेट ये है कि BSNL का जो लॉस है वो FY23 को अगर देखा जाए तो और ज्यादा बढ़ गया है, जो कि अब हो गया 8,161 करोड़ रुपए। लास्ट ईयर का लॉस देखें तो अप्रोक्सीमेटली था 6,900 करोड़ एंड उस हिसाब से देखा जाए तो जो लॉस इंक्रीज हुआ है वो हुआ है बेसिकली अगर AGR dues को यहां पे इन कंसिडरेशन रखा जा रहा है तो। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि on the operation side BSNL finally profits बना रहा है। जैसे कि हमने आपको लास्ट वीक भी बताया था, पिछले साल का जो ऑपरेशंस के प्रॉफिट था वो था 16,800 करोड़, लेकिन इस साल 19,130 करोड़ रुपए प्रॉफिट बनाया है। तो भाई ये तो दिख रहा है कि 4G and 5G drop होते ही दिसंबर में सॉफ्टवेयर अपग्रेड से ये लोग 5G डाल देंगे एंड उसके बाद तहलका मच सकता है यहाँ पे। BSNL सीधा एक दो पोजीशंस जंप करके ऊपर जा सकता है, क्योंकि BSNL के यूजुअली जो प्लान्स होते हैं ना काफी cheap होते हैं in compare to private telcos. तो मुझे लगता है BSNL बहुत अच्छा ग्रो करने वाला है विद इन नेक्स्ट 2 इयर्स। आपको क्या लगता है नीचे मुझे बताना जरूर। एंड विद this मैं आपसे आज विदा लेता हूं। ये था आज का पूरा एपिसोड। आपकी फेवरेट जो अपडेट हो वो नीचे मुझे कमेंट करके बताना एंड MStock को चेकआउट करना मत भूलना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ZERO Brokerage plan है भाई, मजा आ जाएगा। And I will see you in the next one. Till then stay safe, stay sarcastic, go skinly and see ya.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.